हाँ जी मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आज हम लोग आपके साथ एक चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है रेक्टिफिकेशन आफ एरर्स और इस चैप्टर की खासियत यह है बेटे के यह वाला चैप्टर ना बच्चों को ज्यादा तर अच्छा लगता नहीं है हाँ इसका मतलब यह है कि कभी जब आप 11th क्लास को क्रॉस कर जाते हैं और आगे जब आप एकाउंट्स पढ़ते हैं ग्रेजुएशन में पोस्ट ग्रेजुएशन में प्रोफेशनल कोर्सिज में तो हम लोग कई बार बच्चों से पूछते हैं कि 11th क्लास में पता है एक चैप्टर जो आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था तो सभी बच्चे एक ही स्वर में अवाई देते हैं सर रे ठीक है तो इस चैप्टर को यहां पर आप लोग को अच्छे से पढ़ना होगा so that future में आप यह ना कहें कि सर यह हमें अच्छा नहीं लगता ठीक है ना आईए जी मेरे साथ साथ ऐसे बढ़िया चैप्टर को पढ़ना शुरू करते हैं और हम चैलेंज ले करके पढ़ेंग तो हम कहेंगे हमारा फेवरेट चैप्टर है ठीक है जी आईए सर शुरू करते हैं मैंने का चलिए सबसे पहले तो सभी बच्चे मेरे साथ साथ क्या लिखेंगे heading लिखेंगे rectification of errors अब बिटे पहली बात तो हमारे सामने ये आती है कि सर errors क्या हो जाती है errors को मतलब क्या मतलब है errors से ठीक है तो error का मतलब है any wrong treatment given in accounts of any transaction किसी transaction की accounting आपने गलत कर दी तो हम उसे बोलते हैं error बेटे एरर इस ओल्वेज अन इंटेंशनल मतलब मैंने जान करके गलती नहीं की थी जान कर गलती करना तो fraud कहलाता है तो error का मतलब है कि आपने accounting में किसी भी transaction का treatment किया है और वो treatment आपने गलत कर दिया है तो हम उसे बोलते है errors ठीक है जी और अगर मैंने कोई error की है तो बेटे मुझे उसका क्या करना है rectification तो मतलब chapter का नाम ही अपने आप में बताता है कि हम लोग क्या करेंगे पहले तो हम गलती को पकड़ेंगे और फिर हम गलती का सुधार करेंगे इसलिए chapter का नाम है rectification of errors ठीक सबसे पहले तो बेटे मुझे आपको ये बताना है कि errors कितने प्रकार की होती है अब accounts में errors की तो कोई सीमा ही नहीं है कोई भी व्यक्ति कोई भी गलती कर देता है लेकिन फिर भी हमने उसे एक दाइरे में बांधने की कोशिश की है accounting community ये कहती है कि errors को वैसे तो errors की सीमा ही नहीं है लेकिन फिर भी हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि गलतियां किस-किस तरह की होती है ज्यादतर गलतियां कैसी होती है और उन गलतियों को कैसे ठीक किया जाता है और जब आप थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आप अपने आप ही हर तरह की गलती को ठीक करना सीख भी जाएंगे तो सबसे पहले हमारे सामने बात आती है कि Errors कितने तरह की हो सकती है Kinds of Errors ठीक है जी? तो लिखें मेरे साथ साथ Errors Can Be या Errors May Be of Following Types यानि गलतियां इन प्रकार की हो सकती है समझ मैं हमने गलतियों के भी प्रकार बना दिये ठीक है? Number One सुन्दर सुन्दर से नाम देने पड़ते हैं तो पहली गलती का नाम हो जाता है Errors of Principle Errors of Principle ये हमने प्रिंसिपल तो स्कूल का प्रिंसिपल लिख दिया Errors of Principle Number Two दूसरी तरह की Errors कहलाती है Errors of Omission ठीक है जी? और ये Errors of Omission भी ना दो तरह की हो सकती है एक तो होती है Complete Omission Complete Omission अच्छा जी ये स्पेलिंग मिस्टेक होने वाला था ना Omission Complete Omission और दूसरी हो सकती है Partial Omission इसका मतलब ये है के बेटे मैं आपको सिरफ अभी ये बता रहा हूँ के हमने इस चैप्टर में आपके साथ क्या-क्या चर्चाए करनी है तो अभी आपका ध्यान जो है वो लिखने पर होना चाहिए ना कि ये पूछने पर के सर ये क्या लिखवा रहे हो ये क्या होती है ठीक है जी एक तो Broad Category हो गई Errors of Principle एक हो गई Errors of Omission एक हो गई Errors of Commission Errors of Commission ठीक है जी और एक हो जाती है हमारे पास Compensating Errors Compensating Errors तो चार तरह की Errors के Help से हम आपको सिखाएंगे के Errors क्या है और उनका Treatment क्या है ठीक है आप चाहें तो ना इसका एक सुन्दर सा चार्ड भी बनादागे सकते हैं सर चार्ड कैसे बनेगा मैंने का देखिए चार्ड तो ऐसे बनेगा ना Kinds of Errors लिखिए Number One हमें न चार्ड बनाना अच्छा लगता है किताब में चार्ड बनाओ तो हम देख के खुश हो जाते हैं बताईए पहले तरीके की Errors का नाम बताईए सर पहले तरीके की Errors को लिख दो Errors of Principle Errors of Principle ठीक है जी दूसरी Errors का नाम बताओ Errors of Omission ठीक है Errors of Omission फिर आपने दो पार्ट में डिवाइड की थी या तो Complete Omission हो गई होगी या फिर Partial Omission रह गई होगी ठीक है और उसके बाद फिर हमने कही थी Errors of Commission Errors of Commission ये बहुत बड़ी है इसलिए इसके प्रकार मैं यहां पर बनाओंगा नहीं क्योंकि सबसे ज़्यादा कैटेगरी इसी के अंदर है और फिर बच जाती है हमारे पास Compensating Errors ठीक ये तो हमने चार्ट बनाया कि पहले बच्चों को याद होना चाहिए कि हमने पढ़ना क्या क्या पिर हम एक एक लेके शुरुआत करेंगे ठीके जी तो सबसे पहली Error का मैंने Heading डाली इसका नाम है Errors Of Principle पहली Error का नाम लिखेंगे Errors Of Principle सर भला ये Errors Of Principle होती क्या है तो भैया थोड़ी देर के लिए आप मेरे साथ साथ कुछ बाते नोट करेंगे ठीके मैंने कहा के Suppose ट्रांजेक्शन है के राम पर्चेस्ट अफर नीचर फॉर कैश रूपीज तैन थाउजन बताईए इसकी जर्नल एंट्री क्या होनी चाहिए बच्चे कहते हैं अच्छा राम ने फरनीचर परचेस किया कैश दे करके इसकी एंट्री क्या होनी चाहिए अब देखो बच्चे बोल नहीं रहे एंट्री बच्चे कहते हैं पहले सर बोलेंगे फिर हम लिखेंगे और फिर हम बोलेंगे जबकि मैं जानता हूँ कि आप इसकी एंट्री बोलेंगे न तो कम से कम 25 परच्चे इसकी एंट्री मुझे गलत ही बताएंगे हाला कि बहुत ही आसान है इसलिए मैंने का सिरफ 25 परच्चे ऐसे होंगे जो इसकी एंट्री गलत बताएंगे ठीक है तो मैं आपको बताता हूँ सही एंट्री क्या है जो बच्चे सहे entry बता रहे हैं वह मैं यहां लिखणा और जो बच्चे गलत entry बता रहे हैं तो मैं यहां लिखणा तब ही तो समझाओंगा कि गलती हो जाती है सर इसकी correct entry ठीक है जी इसकी correct entry होगी furniture account debit to cash account दस हजार और दस हजार लेकिन कुछ बच्चों ने गलती से इसकी एंट्री ये भी बोली होगी परचेज एकाउंट डेबिट टू कैश एकाउंट हाँ अब जिन बच्चों ने गलत एंट्री बोली होगी न वो अपनी बात से पलट जाएंगे के नहीं हमने तो सही एंट्री बोली थी बेटे लेकिन मैं कहा रहा हूँ इसमें कुछ चुपाने की बात नहीं है गलती तो हो जाती है यानि अगर कोई व्यक्ति फरनीचर परचेज करें न तो उसकी एंट्री होनी चाहिए फरनीचर एकाउंट डेबिट टू कैश लेकिन कई बारना हमारे को इतनी ज़्यादा परचेज के एंट्री बनाने की आदत होती है कि हमारे मन से एंट्री निकलाती है कि परचेज एकाउंट डेबिट टू कैश इसको बोलते हैं करेक्ट एंट्री इसको बोलते हैं रॉंग एंट्री इसका मतलब ये करना चाहिए था और बच्चे ने इसको ये दिखा दिया ठीक है जी Error of Principle ये कहती है आफमस्टेश और चेज अफिक्स्ट सुमतामस बचेश दिख अष्ट माल चेश्ट चेश सुमतामस्टेश अविग्सेट इस कि ये इस बैस इस नार्माल चेश्ट बेटे जब हम fixed assets को purchase करते हैं तो वो आगे चलके न हमारी balance sheet के अंदर जाता है और जब हम कोई खर्चा करते हैं वो हमारे profit and loss account में जाता है ठीक है ये वाला partner अभी कुछ बच्चे जानते नहीं है हमारा fixed assets कहां जाता है balance sheet में और जो balance sheet में जाता है न उसको हम बोलते है capital expenditure और जो P&L में जाता है उसको बोलते है revenue expenditure अगर मैं simple भाषा में आपको समझाओं तो मैं ये कहना चाहता हूं कि कई बार हम purchase of asset को normal expense दिखा देते हैं अगर हमने ऐसी गलती की तो इसे बोलते है error of principle और यदि मैं technical भाषा में कहूं तो मैं ये कहता हूं कि sometimes capital expenditure is treated as revenue expenditure ठीक खेर technical बाते तो होती रहेंगी और और y से वर्सा का मतलब होता है इसका उल्टा मैंने हिंदी में लिख दिया इसका उल्टा उल्टा मतलब क्या उल्टा मतलब कई बार हम खर्चे को asset में डाल देते हैं यानि मेरी क्या गलती हुई सर मैंने asset को गलती से खर्चे में डाल दिया या फिर कई बार हमने खर्चे को गलती से asset में डाल दिया इस गलती को बोलते हैं error of principle अभी अभी मैंने आपके सामने example लिया ठीक है मैं अभी ऐसे और भी example आपके साथ लूँगा अब सवाल ये उड़ता है कि सर देखो ठीक कैसे किया जाए ठीक है जी rectification कैसे की जाए बेटे rectification करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है सबसे पहले तो आपको ये पता लगाना पड़ेगा के correct entry क्या थी प्लस फिर आपको ये पता लगाना पड़ेगा के wrong entry क्या थी जब ये दो चीज़े आप पता लगा लेंगे ना तो फिर हम बनाएंगे rectification entry और rectification entry करने का नियम ये होता है के correct entry को आपको मिलाना है reverse of wrong entry से हाँ पहले लिखेंगे फिर हम सारी की सारी बाते आपको समझाएंगे लिख लेंगे तो मुझे बताएंगे के हाँ सर आप आगे बढ़ सकते हैं सर example लिखेंगे मैंने का आईए मेरे साथ साथ पहले example लिखेंगे फिर इस rule को समझेंगे example मैंने का लिखें purchase of furniture रूपीट टैन थाउजन्ड रॉंगली डेबिटीड टू purchase account मैंने जो पिछली transaction आप से पूची थी न उसी को गलती के तरीके से कैसे लिखना है वो लिखके दिखाया है purchase of furniture wrongly debited to purchase account इसके लिए मुझे एक तो correct एंट्री चाहिए और एक wrong एंट्री चाहिए तो पहले मैं हमेशा लिखूंगा wrong एंट्री सबसे पहले मैं लिखूंगा wrong एंट्री wrong एंट्री आपको इसी लाइन में पढ़के पता लगानी है वो कह रहे है मैंने wrongly debit कर दिया है किसको purchase को तो भाई wrong एंट्री हो जाएगी मेरी purchase account debit to cash अब मैंने का भाई correct एंट्री क्या होनी चाहिए थी sir correct एंट्री होनी चाहिए थी furniture account debit to cash account ठीक है जी हाँ अब मैंने ढूंडनी है rectification entry तो बेटे पहले step number one आपने सबसे पहले गलती में से ढूंडनी है कि गलत क्या किया गया ये गलत एंट्री है step number one फिर step number two आपने correct entry का पता लगाना है ये दोनों ही मेरे working note के काम है मेरे को answer में क्या बताना है rectification entry ठीक है जी तो rectification entry कैसे बनाते हैं सबी बच्चे मेरे साथ साथ ध्यान देंगे ठीक है जी दोनों entry को compare करना है और दोनों entry में जो आपको same दिख रहा है उसको पहले तो काट दो ठीक है जी इसको काट दो सर cash यहां पर भी credit है और cash यहां पर भी credit है तो इसको काट दो इसका मतलब है कि अब आप cash को भूल जाईए cash में कोई गलती नहीं है यह देखिए सबसे पहले तो जो गलती नहीं है उसको बाहर कर दो cash credit होना चाहिए था और cash credit हुआ है देखिए correct entry कह रही है cash को credit होना चाहिए और wrong entry कह रही है भईया मैंने भी तो cash को credit किया है मैंने का इसी लिए तो कह रहा हूँ कि सबसे पहले तो आप cash को काट दो इसका कोई काम दी है काट दिया अब बताईए यह गलत debit हो गया purchase debit होनी नहीं चाहिए थी मगर मेरे से debit हो गई cash मैं बच्चा होता cash मैं बच्चा होता तो मैं एक rubber उठाता और rubber उठा करके purchase को यहां से delete कर देता क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ बताईए बेटे business में आप काम कर रहे हैं account में ऐसा नहीं होता के आप यहां से काट दीजिए या इसको आप rubber से मिटा दीजिए जब मैं इसे काट नहीं सकता जब मैं इसे rubber से मिटा नहीं सकता तो भाई मैं कर क्या सकता हूँ सुनो एकाउंट्स कहती है कि ये दी आपसे कोई चीज गलत हो जाए न तो आप उसे रिवर्स कर दो ये मैंने रिवर्स लिखा है न इसका मतलब डैबिट को हटाने के लिए अब आप क्रेडिट कर दो समझ मैं यानि परचेज गलती से डैबिट हो गई अब इसे कैसे ठीक करूँ अब आप परचेज को क्रेडिट कर दो समझ मैं मैं कहता हूँ एक आदमी अगर एक किलोमीटर राइट चला गया है गलती से मुझे फोन कर रहा है कि मैंने आपके घर आना है क्या करूँ तो मैं कहूँगा भई अब उल्टा आजाओ एक किलोमीटर उल्टे आजाओ तो भई परचेज डैबिट हो गई जो की होनी नहीं चाहिए थी तो मैं कहूँगा अब आप इसको रिवर्स कर दो इसका मतलब परचेज को आप क्रेडिट कर दो तो भई मैंने लिखा टू परचेज एकाउंट ये लीजिए ठीक है जी ये मेरी इस गलती का सुधार हो गया जब मैंने परचेज एकाउंट को क्रेडिट किया तो ये डैबिट खतम हो गया इसका इफेट खतम हो गया और फरन मेरे पास आ गया किया रहा है लो जी अब बताओ कहां जाने अब मैंने उसे सही रास्ता दिखा दिया मैंने का लो अब सही रास्ते पर चले जाओ यानि कि जो सही होना है उसको as it is लिख दो ये लो इसका मतलब furniture जो की पहले debit नहीं हुआ उसे debit कर दो और purchase जो पहले debit गलती से हो गया था उसको credit कर दो इससे इसका प्रभाव खतम हो गया और इसका प्रभाव डल गया ठीक है जी being rectification entry made ये narration डाल दी समझ मैं ठीक है ये कौन सी गलती हुई इसको बोलेंगे कि जब हमने asset को गलती से खर्चे में डाल दिया ठीक है सर अब आप हमें एक और transaction लिख के बताओ मैंने का लीजिए लिखें machinery purchased rupee 5000 wrongly passed through purchase book machinery purchased rupees 5000 wrongly passed through purchase book अब आपको याद है कि purchase book में क्या record किया जाता है किसी बच्चे को याद है बच्चे कह रहे हैं हम याद है purchase book में record किया जाता है credit purchases of goods ये आपको याद होना चाहिए मैंने का rectification में बहुत कुछ चाहिए होता है जब author ने लिखा है कि मैंने purchase book में डाल दिया तो इसका मतलब है purchase book में तो record होती है credit purchase of goods तो इसका अपने आप मतलब है कि उसने इसे goods की purchase दिखा दिया हाँ ये भी same error हुई है अब बताईए wrongly passed through purchase book इसका मतलब मैंने इसकी entry क्या लिख दी है इसकी entry मैंने लिख दी है purchase account debit to supplier ये मैंने इसकी गलत entry लिख दी ये लिजी it is wrong entry अच्छा जी machinery purchase को कहां लिखा जाता है machinery purchase को हम purchase book में नहीं लिखते हैं उसको लिखते हम journal proper में खेर मुझे तो इसकी correct entry से मतलब था इसकी correct entry क्या होनी चाहिए थी सर इसकी correct entry होनी चाहिए थी machinery account debit to supplier ये मेरी correct entry होनी चाहिए थी अब बताईए अब मुझे आब बताईए कि इसकी rectification कैसे की जाएगी याद कीजिए पहले तो wrong entry पता लगानी है सर पता लगा ली ये working note का काम है फिर correct entry पता लगानी है ये भी working note का काम है अब बताईए rectification entry कैसे बनानी है सर पहले तो हम दोनों entry को compare करेंगे और दोनों में जो बिलकुल same होगा वो हटा देंगे इसका मतलब ये के supplier credit होना चाहिए था और supplier credit हो भी गया है इसलिए इसको तो काट दीजिए ठीक है अब जो गलत हो गया है उसे reverse कर दो ये गलत हो गया है तो गलत को तो reverse कर दो तो purchase को कर दो credit टू परचेस इसको reverse कर दो और इसको as it is लिखो ये लो इसका मतलब machinery को debit कर दो और purchase जो गलत debit होगी है उसको credit कर दो being rectification entry made being rectification entry made बोल ये ये भी clear हो गई ठीक है बच्चे कह रहे हैं के सर अब हमारे को और example दो मैंने का लीजे और example लिखे sale of machinery पोस्टी टू सेल्स अकाउंट रूपीज सिक्स आउजन्ड sale of machinery मतलब मैंने machinery बेची थी जिसे मैंने गलती से sales account में डाल दिया ठीक है सर पहले तो हम wrong entry पता लगाएंगे मैंने का ठीक wrong entry पता लगाईए sale of machine थी लेकिन हमने गलती से sales account में डाल दिया जानते हो sales account credit होता है इसका मतलब आपने entry डाल दी cash account debit to sales account ये आपने गलत काम किया जबकि सही काम क्या करना चाहिए था जबकि सर ये sale of machinery थी तो sale of machinery को तो हम machinery account में credit करते हैं अब ये बात और है कि कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर sale of machinery के entry तो cash account debit to sales होती है अब कोई बच्चा नहीं बोले है कह रहे सर हमने तो यहीं कहा है यहीं entry होती है हाँ खैर कोई बात नहीं ये wrong entry बन गई है correct entry बन गई है बच्चे कहने है सर इसकी rectification हम बनाएंगे मैंने कब बनाई ये सर ये part दोनों में same है इसको काट दो मैंने काट दिया ठीक है अब सर ये जो गलत हो गया था sales मुझसे गलती से credit हो गई थी इसको कर दो debit sales account को कर दो debit तो भाई इसका सुधार हो गया और जो correct होना चाहिए था उसको तो sir as it is ही लिखा जाता है तो लिखो to machinery account ये लिख दिया 6000 हो गई rectification being rectification made ठीक है अच्छा सर और बताओ मैंने का ठीक है और लिखिए नंबर चार ठीक है जी अब नंबर चार में पहले मैं इसमें कुछ छोटा सा रूल याद करा दूं फिर लिखवाता हूं ठीक है sir हाँ पहले आप छोटा सा रूल बता दो इससे हमारे को entry बनाने के concept भी revise हो जाएंगे एक रूल होता है for example चलिए रूल से पहले मैं example लिखता हूं मुझे ये बताईए example machinery purchased machinery purchased rupees 12,000 installation and cartage paid हमने एक machine खरीदी और फिर machine के लिए हमने installation भी पे करी और हमने उसकी लिए लाने का किराया भाड़ा भी पे किया ये कितना पे किया sir 3000 मैंने का बताओ इसकी journal entry क्या होनी चाहिए chapter के अंदर बेटे पहली समस्या तो ये है ना कि बच्चे को पहले तो correct entry पता होनी चाहिए तभी तो वो जान पाएगा न कि correct entry क्या थी wrong entry तो question बताई देता है कि मैंने ये गलत किया तो बच्चे को ultimately पहला काम क्या करना होता है correct entry पता लगानी होती है तो अगर कोई बच्चा ये कहता है सर मुझे rectification में कठिनाई हो रही है तो उसका कारण ये है कि उसको अभी तक correct entry बनानी ठीक से समझ में नहीं आई मुझे इसकी entry बताईए क्या होगी ठीक है इसकी entry होगी machine account debit 15,000 तो cash account 15,000 इसका मतलब जब हम machine खरीते हैं तो तो entry होती है machine account debit to cash ये तो हर बच्चा अक्सर ठीक कर देता है लेकिन जब भी हम निया asset खरीते हैं तो नए asset से जुड़ा हुआ खर्चा जब करते है न तो बेटे उस खर्चे को हम खर्चा नहीं कहते हैं उस खर्चे को भी हम asset का part कहते हैं यानि machine तो 12,000 की आई लेकिन उसकी installation और cartridge पर खर्चा कितना हुआ तीन हजार तो installation और cartridge expense को हम expense नहीं मानते हम उसे भी asset का part मानते हैं यही rule है तो इस rule को कैसे लिखेंगे यहीर पर खर्चा लेकि इस पेड़ पार को कि लोगोनओ »जब दिछ का कॉआ़े इस आखर्चार क हम संगिश कर रससे दीन हो लगे पार चीजते हैं ऑ्टेoten का account अगर आपने कोई खर्चा किया है एसेट को इस्तेमाल में लाने से पहले अगर आपने कोई खर्चा किया है तो उस खर्चे को debit कर देना asset account में जैसे के भाई आपने घर में DTH लगवाया DTH direct to home जो setup box होता है तो जब तक company वाले आके उसको install नहीं करेंगे आपका setup box काम थोड़ी ना करेगा आपने नया computer लिया तो आपने उसको पहले install करवाना है ठीक है जी अब sir setup box और computer तो हम अपनी गारी में रखके ले आते हम कार्टेश देते नहीं हैं मैंने का आपने घर में AC लिया अब क्या होगा तो sir वो तो आएगा पहले कार्टेश देनी पड़ेगी AC भारी होता है न तो वो अलग से बेजते हैं दुकानदार तो उसके वो पैसे लेते हैं तो कार्टेश पे करोगे उसके बाद बिजली वाले को बिलाओगे कि भाई इसको install कर दो तबी तो ऐसी चलेगा ठीक है आपने घर में सर्दी में गीजर लिया तो सिर्फ गीजर खरीदने से तो काम नहीं चलेगा ना पहले इस गीजर को लाने का भाड़ा लगेगा फिर उसको install करवाना पड़ेगा तबी तो वो चलेगा यानि एसेट खरीदोगे तो खर्चे भी करने पड़ेंगे और इस्तेमाल करने से पहले के जितने भी खर्चे होते है ना उन्हें हम खर्चा नहीं कहते हैं उन्हें हम एसेट कहते हैं और इसके majorly example मुझे बताओ कौन कौन से होते हैं बच्चे उश्यार हैं बच्चे कह रह और कार्टेज और बताओ और कोई खर्चा बताओ सर जैसे लीगल चार्जिस इन केस ऑफ बिल्डिंग अगर आप बिल्डिंग खरीद हो गए तो बिल्डिंग के बिटे आपको अपने नाम पर ट्रांस्वर करानी पड़ती है तो लीगल चार्जिस या रेजिस्ट्रेशन चा पेड फॉर इरेक्शन कहो या कंस्ट्रक्शन ओफ मशीनरी कहो वेजिस पेड फॉर कंस्ट्रक्शन ओफ मशीनरी या वेजिस पेड फॉर मेकिंग ओफ फरनीचर अब बच्चा क्या करता है जैसी वो वेजिस शब्द सुनता है वो वेजिस अकाउंट में डेबिट कर देता है जबकि हमारा नियम कह रहा है कि जो वेजिस मशीनरी की कंस्ट्रक्शन के लिए दी जाएगी वो वेजिस नहीं कहलाएगी वो मशीनरी कहलाएगी हमारा रूल कहँ रहे हैं कि जो wages furniture को बनाने के लिए दी जाएगी वो wages नहीं कहलाएगी वो furniture कहलाएगी ठीक है जी तो यह वाली गलती अकसर बच्चों से हो जाती है तो इसलिए यही हमारे से पूछता भी है और बच्चा कहता है बताओ इसमें गलती थी क्या जो मैं रेक्टिफाई कर दूँ लिखो example number four wages paid for making of furniture wrongly debited to furniture account wrongly debited to wages account मैं भी क्या बाते कर रहा हूँ rupees 3000 wages paid for making of furniture मैंने का अगर आपने wages furniture बनाने के लिए दी हैं तो उस wages को wages account में नहीं furniture अकाउट में लिखते हैं लेकिन जिसे ये rule ना पता हो उसने तो रट रखा होगा कि wages pay की हैं तो wages account में debit कर दो अब बताएए सर इसकी तो wrong entry हो जाएगी wages account debit to cash ये wrong entry मैंने पास कर दी अब इसकी correct entry बताएए अब इसकी correct entry होनी चाहिए थी furniture account debit to cash account अब मुझे बताएए इन दोनों को जोड़ करके rectification entry क्या डालेंगे rectification entry सर पहले तो इस cash को भूल जाएए इसमें गलती नहीं है मैंने का ठीक हो गया उसके बाद सर जो गलत किया उसे तो reverse कर दो तो यानि wages को मैंने debit किया है न तो wages को तो सर आप credit कर दो wages account तीन अजार और ये ठीक हो गया अब ये रह गया तो सर furniture account को अब आप debit कर दो furniture account को आप debit कर दो लीजे बटे ये काम पुरा हो गया बिंग रेक्टिफिकेशन मेड बिंग रेक्टिफिकेशन अच्छा जी एक्शंपल नमबर फइफ रिपेर्स तो मशिनरी रूपी एट थाउसंद रूंगली डेबिटी टू मशीन अकाउंट बच्चे कह रहे हैं अच्छा इसमें क्या गलती है नहीं गलती है रिपेर्स करवाई थी मशीन में अब बताओ रिपेर्स को रिपेर एकाउंट में डालूंगा कि मशीन में डालूंगा रिपेर को बेटे रिपेर में डालते हैं ठीक है जी तो रिपेर को रिपेर में डालना चाहिए लेकिन मैंने कहाँ डाल दिया मशीन अकाउंट में तो फिर ये मेरी रॉंग एंट्री क्या हो गई सर रॉंग एंट्री तो आपने बना दी मशीन अकाउंट डेबिट टू कैश 8000 जबकि करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए थी सर करेक्ट एंट्री तो रिपेर्स को रिपेर्स में डालते न रिपेर्स एकाउंट डेबिट टू कैश अब सर इसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री तो हम फराटे से बना सकते हैं जो ठीक था उसको debit कर दो और जो गलत था उसके reverse कर दो तो इसकी rectification entry हो जाएगी repairs account debit to machine account ये लिजे बिटे ये rectification entry पास हो गई अब एक और छोटा सा example लिख लेते हैं जब repairs की बात आई गई है रिपेर्स ओफ ओल्ड मशीन पर्चेज रूपीज 12,000 रॉंगली डेबिटी तू रिपेर्स अकाउंट रॉंगली डेबिटी तू रिपेर्स अकाउंट अब मुझे ये बताईए क्या पांचवी में और छटी में आपको कोई अंतर नजर आ रहा है इन दोनों में डिफेर्स है नॉर्मली रिपेर्स जो होती है न वो रिपेर अकाउंट में आती है लेकिन मान लीजिए मैंने कोई पुराना एसिट खरीदा तो पुराना एसिट जब मैं खरीदता हूं न तो उसकी रिपेर्स के ओपर न मेरा ये वाला रूल लग जाता है ये जो मैंने आपको सिखाया था कि खर्चे को खर्चा नहीं एसिट में डेबिट करते हैं ठीक है जी ये रूल एक और चीज़ पर लगता है किस पर रिपेर्स आफ ओल्ड मशीन इसका मतलब रिपेर्स आफ ओल्ड मशीन को याद कर लीजिए रिपेर नहीं कहेंगे मशीन अकाउंट कहेंगे रिपेर्स आफ ओल्ड मशीन रिपेर्स नहीं कहलाएगी मशीन में जाएगी जबकि उसने कहां डाल दी थी और इसकी करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए सर रॉंग एंट्री की बात करते हैं ठीक है जी उसने डेबिट कर दी रिपेर्स में तो रॉंग एंट्री है रिपेर्स एकाउंट डेबिट टू कैश बारह हजार यह रॉंग एंट्री है करेक्ट एंट्री क्या होनी चाहिए थी करेक्ट एंट्री होनी चाहिए थी मशीन एकाउंट डेबिट टू कैश एकाउंट अब सर इसकी रेक्टिफिकेशन एंट्री क्या हो जाएगी तो रेक्टिफिकेशन एंट्री हो जाएगी मशीन एकाउंट डेबिट टू रिपेर्स एकाउंट बारहजार बिइंग रेक्टिफिकेशन मीट हाँ जी तो हम क्या कह सकते हैं हम यह कह सकते हैं बिटे इन केस ओफ एर्रस ओफ प्रिंसिपल इन केस ओफ एर्रस ओफ प्रिंसिपल एसेट्स आर रिकॉर्डिड एज एक्स्पेंस और या फिर इसका उल्टा एक्स्पेंसिज आर रिकॉर्डिड एज एसेट्स गलती यह होती है मेन बات यह है के एर्रस ओफ प्रिंसिपल लिख लो do not affect trial balance errors of principle do not affect trial balance या लिख सकते हैं do not affect agreement of trial balance इसका मतलब यह हो गया कि errors of principle की वज़े से मेरे trial balance पर कोई भी परबाव नहीं पड़ता trial balance फिर भी मेरा agree कर जाता है ठीक है इस बात को हम आगे अपने चार्ट पर भी लिख लेते हैं जहां पर हमने आगे चार्ट बना है ना errors of principle यहां लिखा है यहां लिख लीजिए do not affect agreement of trial balance यानि errors of principle की वज़े से हमारा trial balance अफेक्ट नहीं होता do not affect agreement of trial balance ठीक चलिए बेटे एक काम करते हैं आज आपको इतना ही पढ़ाएंगे और फिर आपको next class में हम लोग सिखाएंगे errors of omission क्योंकि अगर मैं errors of omission आज शुरू करूंगा तो वो हमारे पास आज complete नहीं हो पाएगी तो बीच में break होगी तो इसलिए मैं आज यहीं पर छोड़ देता हूँ और next class में आपको बताऊंगा errors of omission और अभी कोई homework नहीं है सिवाए इसके कि आपको जो मैंने पढ़ाया है आप इसे revise करेंगे ठीक है हमारे पास जो questions होते हैं न बेटे उसमें सब तरह की errors mixed होती है तो जब तक मैं यह सारी errors आपको समझा नहीं लेता तब तक homework देने का benefit नहीं होगा ठीक है तो आज हम यहीं छोड़ देते हैं बाकी आपको next class में पढ़ाएंगे errors of omission ठीक है जी चलिए आज इतना ही